आप सभी को मेरा प्रेम भरा नमन। एक बार मिस्टर भार्गव ने भगवान श्री ramanamaharshi से नींद के बारे में कुछ कहा। तब भगवान ने नींद के बारे में इस प्रकार व्याख्या दी। आत्मा में स्थित रहने के लिए क्या करना चाहिए? इस संसार की वस्तुएँ ही उसमें बाधा हैं, जिनमें वस्तुओं और प्रवृत्तियों को भी शामिल कर सकते हैं। वहीं दूसरी ओर नींद का नाम भी ले सकते हैं। ग्रंथों में भी नींद को समाधि की सबसे पहली बाधा माना गया है और व्यक्ति के विकास की अवस्था के अनुसार इससे पार के लिए कई तरह के उपायों की चर्चा की गई है। पहले व्यक्ति से कहा गया कि उसे सारी संसारिक बाधाओं और निद्रा से मुक्त होना होगा, परंतु फिर कहा गया कि जैसा कि गीता में लिखा है, व्यक्ति को पूरी तरह से निद्रा का त्याग नहीं करना चाहिए। व्यक्ति को केवल रात को सोना चाहिए, उसे दिन में नहीं सोना चाहिए। रात को भी उसकी नींद दस बजे से लेकर रात दो बजे तक होनी चाहिए। परंतु एक और पद्धति में कहा गया कि नींद के बारे में बिल्कुल चिंता नहीं करनी चाहिए। जब भी आप पर नींद हावी हो तो आप इसके लिए कुछ नहीं कर सकते। जब आप जाग रहे हों तो अपने जागने के प्रत्येक क्षण में आत्मा पर ध्यान लगाएँ और आपके लिए यही बहुत होगा। इस तरह नींद के दौरान भी ध्यान की वही धारा अखंड भाव से चलती रहेगी। यह तो पूरी तरह से स्पष्ट है। यदि कोई व्यक्ति अपने मन में किसी सशक्त विचार के साथ सोने जाता है तो उठने पर उसे अपने मस्तिष्क में वही विचार सबसे पहले मिलता है। जो व्यक्ति इस तरह का ध्यान लगाता है उसके लिए कहा जाता है कि वह अपनी निद्रा के दौरान भी समाधि की अवस्था में रहता है। यहाँ ये याद रखना जरूरी है कि महर्षि ने अक्सर निद्रा को अहम से रहित अवस्था के उदाहरण के रूप में प्रस्तुत किया। ध्यान के बारे में बात करने वाले लोग अक्सर एक और सवाल पूछते कि कई बार वे ध्यान के दौरान एक शून्य का अनुभव करते हैं या उन्हें भय का अनुभव होता है। उन्हें कहा गया कि वे जिस बात से भय अनुभव करते हैं उन्हें उसे ही कसकर थामे रहना होगा, उसके साथ ही चलना होगा। यही उत्तर उन्हें भी दिया गया जिनका कहना था कि उन्हें ध्यान के समय परमानंद का सा अनुभव मिलता है। अगर कोई अनुभव करने के लिए नहीं है तो उसके बिना भय, आनंद, दृश्य या शून्य जैसा कोई अनुभव हो ही नहीं सकता। हरि ओम तत्सत।